फ्रेंड्स, आपका स्वागत है excellence by A P S YouTube channel पर और मैं डिस्कस करने वाला हूँ आज का जो पार्ट एम मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान सेवन, पार्ट सेवन को, ठीक है। और पार्ट सेवन ये लास्ट पार्ट है मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान का, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होंगे वो मैं आपको बताता जाऊँगा और वीडियो कैसा लगा ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल आइकन को भी दबाएँ, ठीक है। तो आइए क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर जो भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होंगे उनको लिखते जाएंगे आप और जो क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे उनके आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताने होंगे, ठीक है। तो आइए देखते हैं क्वेश्चंस को। तो पहला क्वेश्चन दे रखा है वन हंड्रेड फोर्टी वन, मध्य प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा जिला महुआ उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो मध्य प्रदेश का कौन सा जिला महुआ उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? इसका जो ये ऑप्शन है खंडवा सही आंसर है। कौन सा जिला प्रसिद्ध है? खंडवा, ठीक है। नेक्स्ट वन हंड्रेड फोर्टी टू, सफ़ेद संगमरमर कहाँ पाया जाता है? तो सफ़ेद संगमरमर कहाँ पे पाया जाता है? जबलपुर में। कहाँ पर? जबलपुर में। इसका ऑप्शन सी जो है ना वो सही आंसर है, जबलपुर में ये पाया जाता है। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है, ठीक है। सफ़ेद संगमरमर कहाँ पाया जाता है? जबलपुर में। नेक्स्ट 143, मध्य प्रदेश में 15 जुलाई 2019 को शुरू किए गए धन वन धन योजना का उद्देश्य क्या है? तो इसका जो उद्देश्य है वो है आदिवासी बुनकरों के लिए प्रशिक्षण और देश विदेश में बिक्री कराने के लिए सहयोग। ये इसका सही आंसर है, आदिवासी बुनकरों के लिए प्रशिक्षण और देश विदेश में बिक्री करने कराने के लिए सहयोग, ये इसका सही आंसर है। नेक्स्ट 144, अंग्रेजों के समय में कौन सा स्थान ग्रीष्मकाल की राजधानी के रूप में प्रसिद्ध था? अंग्रेजों के समय में ग्रीष्मकाल की राजधानी के रूप में कौन सा स्थान प्रसिद्ध था? Option C Pachmarhi. कौन सा? सी ऑप्शन आपका सही आंसर है, पचमढ़ी, ठीक है। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। नेक्स्ट 145, मध्य प्रदेश में धुआंधार और संगमरमर की स्फटिक शिलाएं कहाँ हैं? तो ये शिलाएं कहाँ पर स्थित हैं? तो इसका जो आंसर है वो है जबलपुर। ये भी क्वेश्चन कई बार आ चुका है आपका, मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है इस बार के लिए, ठीक है। ये क्वेश्चन आ सकता है फिर से, तो आप क्वेश्चन को नोट जरूर कर लें और याद भी कर लें, ठीक है। नेक्स्ट Four forty six, Madhya Pradesh में कागज़ बनाने की लकड़ी कहाँ पर मिलती है? तो मध्य प्रदेश में कागज़ बनाने की जो लकड़ी है वो आपकी शहडोल एवं खंडवा में मिलती है। कहाँ पर मिलती है? शहडोल एवं खंडवा में। इसका जो ए ऑप्शन है वो सही आंसर है। नेक्स्ट फोर्टी सेवन, मध्य प्रदेश के जबलपुर और होशंगाबाद नगर किस नदी के तट पर स्थित बसे हुए हैं? इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका ये और कई बार पेपरों में आ चुका है। सोन नदी के किनारे स्थित हैं या चंबल नदी के किनारे स्थित हैं या गोदावरी नदी के किनारे स्थित है या फिर नर्मदा नदी के किनारे स्थित है, बताना है राइट आंसर। ठीक है, क्या होगा? फोर्टी एट, मध्य प्रदेश के पुनर्गठन से पूर्व इसका नाम मध्य प्रांत था, उस समय इसकी राजधानी कहाँ थी? तो मध्य प्रदेश की जो पहले पुनर्गठन से पहले इसका मध्य प्रांत नाम था, इसकी राजधानी कहाँ पर थी? ये थी नागपुर में। कहाँ थी राजधानी इसकी? नागपुर। इसका जो ए ऑप्शन है वो सही आंसर है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। नेक्स्ट one hundred forty nine, Madhya Pradesh का महू सैनिक विद्रोह के लिए प्रसिद्ध है, यह विद्रोह कब हुआ था? महू जो है ना सैनिक प्रसिद्ध है, तो ये विद्रोह कहाँ पर हुआ था? तो ये जो है ये ऑप्शन इसका सही आंसर एक जुलाई अठारह सौ सत्तावन को। कब विद्रोह हुआ था ये? एक जुलाई अठारह सौ सत्तावन को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट वन हंड्रेड फिफ्टी, सन 1930 में पूरे देश के देश में नमक सत्याग्रह आंदोलन हुआ था, मध्य प्रदेश में इसकी शुरुआत किस स्थान से हुई थी? मध्य सन 1930 में पूरे देश में नमक सत्याग्रह आंदोलन है ना शुरू हुआ था और मध्य प्रदेश में इसकी शुरुआत कहाँ किस स्थान से हुई थी? इसका भी आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। ठीक है, मंडला से हुई या फिर बालाघाट से हुई या फिर छिंदवाड़ा से हुई या फिर सिवनी से हुई, आंसर आपको कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट 151, किस जिले ने के घोड़ा डोगरी नाम के आदिवासियों ने सन 1930 में जंगल सत्याग्रह चलाया था? कब चलाया? 1930 में। तो इसका जो आंसर है वो क्या आंसर होगा? डी ऑप्शन बैतूल। क्या होगा? बैतूल इसका सही आंसर है। नेक्स्ट 132, सन उन्नीस सौ उनतालीस में द्वितीय विश्व युद्ध आरंभ होने पर गांधी जी ने अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत मध्य प्रदेश के किस नगर से की थी? तो इसकी जो शुरुआत है वो इन्होंने जबलपुर से की थी। इसका जो सी ऑप्शन है वो सही आंसर है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। नेक्स्ट One hundred fifty three, Madhya Pradesh से प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र निम्नलिखित में से कौन सा है? तो ये जो समाचार पत्र है वो आपका है सी ऑप्शन ग्वालियर अखबार, ये मध्य प्रदेश का सामान्य समाचार पत्र है पहला, ठीक है। नेक्स्ट 154, मध्य प्रदेश में हिंदी में प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र कौन सा है? तो ये जो है ना मालवा अखबार है जो हिंदी में प्रकाशित हुआ, ठीक है। सी ऑप्शन इसका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन आ चुका है आपके पेपर में और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है इस बार के लिए। नेक्स्ट 55, कवि और स्वतंत्रता सेनानी माखनलाल चतुर्वेदी अपना समाचार पत्र करमवीर कहाँ से निकालते हैं? तो माखनलाल चतुर्वेदी जी को हम भारत की आत्मा भी कहते हैं, ठीक है। और इनका जो करमवीर पत्र है, समाचार पत्र है, ये कहाँ से निकलता था? तो इसका जो ए ऑप्शन है खंडवा, सही आंसर है, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है, ठीक है। कहाँ से निकलता था? खंडवा से। नेक्स्ट 56, मध्य प्रदेश में ग्राम स्वराज का गठन कब किया गया? तो मध्य प्रदेश में ग्राम स्वराज का गठन कब किया गया? ये किया गया 26 जनवरी 2001 को। मध्य प्रदेश में ग्राम स्वराज का गठन जो है ना 26 जनवरी 2001 को किया गया। नेक्स्ट 57, स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 में चौथी बार सर्वश्रेष्ठ स्वच्छ शहर का पुरस्कार दिया गया। ये भी आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताने, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, इस बार ये क्वेश्चन आएगा जरूर, ठीक है। ग्वालियर को, भिंड को, इंदौर को या फिर सिवनी को। ये आप पांचवी बार, आ, ये इस बार पांचवी बार हो चुका है, ठीक है। 2022 में आया था, 2021 में आया था सर्वेक्षण। तो इसका राइट आंसर आपको बताना है कमेंट सेक्शन में, ठीक है। नेक्स्ट 158, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य वित्तीय वर्ष जनवरी दिसंबर की घोषणा करने वाला पहला राज्य बना है? तो इसका जो ऑप्शन बनने वाला है वो है राजस्थान, बी ऑप्शन, ठीक है, राजस्थान इसका सही आंसर है। नेक्स्ट 159, एशिया का सबसे बड़ा सोलर प्लांट मध्य प्रदेश के किस शहर में स्थापित किया जा रहा है? तो ये जो सोलर प्लांट है कहाँ पर स्थापित किया जा रहा है? ये जो है ए ऑप्शन रीवा में। कहाँ पर स्थापित किया जा रहा है? रीवा में, ठीक है। नेक्स्ट वन हंड्रेड सिक्सटी, निम्नलिखित किस राज्य सरकार ने दीनदयाल रसोई योजना की शुरुआत की है जिसमें गरीबों को पाँच रुपये में भरपूर भरपेट भोजन मिलेगा? तो ये जो योजना किसने स्टार्ट की है आपको बतानी है कमेंट सेक्शन में। शिवपुरी ने, तमिलनाडु ने या कर्नाटक ने या फिर मध्य प्रदेश ने? इसका आंसर क्या होगा वो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे। तो इस तरह से हमारा पार्ट सेवन कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट पार्ट हम पार्ट एट डिस्कस करेंगे। तो वो पार्ट जो है ना छोटा ही होने वाला है क्योंकि वहाँ से वन हंड्रेड सिक्सटी वन से वन हंड्रेड सेवेंटी तक के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर लास्ट पार्ट एट होगा और हमारा मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ से छः से सात क्वेश्चन आपके आएंगे पेपर में, ठीक है। फिर वर्ल्ड जीके से भी ऐसा ही होता है, बाद बाकी जो आठ या नौ क्वेश्चन बचते हैं वो वर्ल्ड जीके से आते हैं। तो इस तरह से हमारी जो जीके है वो पंद्रह नंबर की आती है, वो आपकी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। जो भी आंसर आपसे पूछे गए हैं उनके आंसर कमेंट सेक्शन में बताने, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए जय हिंद, थैंक यू फॉर वॉचिंग।